नमस्कार साथियों, मैथ की वीडियो के जस्ट बाद आपको हम दे रहे हैं तर्क एवं तर्क शक्ति रीजनिंग का वीडियो। तो इनको जो है निम्नलिखित शब्दों को एक तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करिए। अर्थपूर्ण क्रम में इनको रखना है। अर्थपूर्ण क्रम में हम सबसे छोटी इकाई को पहले लेंगे। सबसे छोटी इकाई हमारी होती है मिलीमीटर, इसको एक नंबर डाल देंगे। मिलीमीटर के बाद फिर क्या होता है? सेंटीमीटर, ये दो नंबर पर हो गया। सेंटीमीटर के बाद में क्या होता है? डेसीमीटर, ये तीन नंबर पर हो गया। डेसीमीटर के बाद मीटर, ये चार नंबर पर हो गया। मीटर के बाद में हेक्टोमीटर, ये पाँच नंबर पर हो गया। नंबरिंग के अनुसार व्यवस्थित कर लेंगे, इनका क्रम आ जाएगा। दूसरा देखिए, इसमें देखिए लाल किला, विश्व, दिल्ली, भारत, ब्रह्मांड, इसको व्यवस्थित क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले क्या है? लाल किला एक नंबर पे। लाल किला है कहाँ? दिल्ली में, दिल्ली दो नंबर। दिल्ली कहाँ है? भारत में, भारत तीन नंबर पे। भारत कहाँ है? विश्व में, विश्व चार नंबर पे आ जाएगा। और लास्ट में विश्व है ब्रह्मांड में, तो ब्रह्मांड पाँच नंबर पे। इसे व्यवस्थित कर लेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सही क्रम में लिखें। मकान, छत, नींव, लेंटल, प्लास्टर, फर्श। सबसे पहले हम नींव खोदते हैं। क्या खोदते हैं? नींव। नींव बनाते हैं मकान की, किसी मकान की नींव सबसे पहले बनाएगी। नींव के बाद हम उस पर क्या करेंगे? लिंटल डालेंगे। ठीक है, लिंटल हो गया। लिंटल के बाद में क्या करेंगे? छत बनाएंगे। तो ये इसके नंबर पे, तीसरे नंबर पर आ गई छत। छत के बाद में हम उस पर क्या करेंगे? प्लास्टर करेंगे। तो ये हो गया प्लास्टर। प्लास्टर के बाद में फिर हम उसमें बनाएंगे फर्श। फर्श, और ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तो उसके बाद हमारा बन जाएगा मकान, तैयार हो गया। ये हमारा अर्थपूर्ण क्रम हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए उत्तर में कौन सा निम्नलिखित शब्दों में सार्थक क्रम दर्शाइए। कौन सा नहीं है? दिए गए उत्तर, उत्तर दिया ही नहीं, दिए गए शब्दों को सार्थक क्रम में दर्शाना है। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे? जुताई। जुताई को एक नंबर देंगे। जुताई के बाद फिर हम बुवाई करेंगे, खेत जोत के बोते ही तो हैं, दो नंबर हो गया। बुवाई के बाद फिर निराई करेंगे, तीन नंबर हो गया। निराई के बाद फसल को काट लेंगे, चार नंबर, व्यवस्थित हो गया। इंद्रधनुष के रंगों के क्रम को बताइए। इस रंगों के क्रम को हम बैजानी हपी नाला से कर लेंगे। बैजानी हपी नाला, ठीक है। बैजानिक मतलब बैगनी, बैगनी ये रहा तो इसको एक नंबर दे देंगे। जामुनी, इसको दो नंबर दे देंगे। नी, नी का मतलब नीला, ये रहा, इसको तीन नंबर पे व्यवस्थित करेंगे। हा, हा का मतलब हरा, ये रहा, इसको चार नंबर पे लगाएंगे। हा पी, पी का मतलब पीला, इसको पाँच नंबर पे लगाएंगे। और ना, ना का मतलब नारंगी, इसको छः नंबर पे लगाएंगे। और फिर लाल सात नंबर पे। इस तरीके से व्यवस्थित कर देंगे एक से सात तक रंग। सात ही रंग हमारे इंद्रधनुष में होते हैं। अगला है रैंकिंग एवं क्रम।
रैंकिंग में देखिए, राजन रमेश से छोटा है, यानी ये रहा राजन और रमेश से छोटा है तो रमेश हो गए ऊपर। जो जॉर्ज से बड़ा है, राजन रमेश से तो छोटा है लेकिन रमेश क्या है, जॉर्ज से बड़ा है, तो जॉर्ज हो गए, जॉर्ज से लंबा है तो जॉर्ज यहाँ आ गए, राजन जो है जॉर्ज से लंबा है। अब उनमें सबसे लंबा कौन है, सबसे छोटा कौन, सबसे छोटा जॉर्ज है, ठीक है। ये देख लीजिए, बड़ा बीच का ये सबसे छोटा। Next question, P Q R S और टी एक अलग अलग लंबाई के हैं। आर टी से लंबा है, यानी आर टी से लंबा है, ठीक है, तो आर ऊपर हो गया, टी नीचे हो गया, परंतु पी से छोटा है। आर टी से लंबा है लेकिन आर किससे छोटा है, पी से, तो पी बीच में, सॉरी पी से आर छोटा है, पी ऊपर हो गया, ये पी नहीं रहा, पी से छोटा आर है। एस क्यू से लंबा है, एस जो है वो क्यू से लंबा है तो क्यू रहेगा नीचे, एस रहेगा ऊपर, परंतु टी से छोटा है। अब एस जो है वो क्यू से लंबा है, परंतु तो इसका मतलब टी के बाद में ये रहेगा रहेगा, तो यहाँ पर हम कर लेंगे एस, एस क्यू से लंबा है, टी से छोटा है, तो टी से नीचे रख दिया और क्यू के ऊपर रख दिया। अब इनमें सबसे छोटा कौन, सबसे छोटा, सबसे नीचे कौन आ रहा है, क्यू, सबसे छोटा क्यू हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पैंतीस चौदह बासठ नौ सौ सतासी संख्या को आरोही क्रम में सजाने पर पुनर्व्यवस्थित किया जाए तो कितने अंक होंगे जिनका स्थान परिवर्तित नहीं होगा। देखिए तीन में सबसे पहले क्या आएगा, एक, एक के बाद में दो, दो के बाद में तीन, तीन के बाद में चार, चार के बाद में पाँच, पाँच के बाद में छः, छः के बाद में सात, सात के बाद में आठ, आठ के बाद में नौ। अब देखिए यहाँ पर आठ दूसरे नंबर पे यहाँ है और दूसरे नंबर पे यहाँ भी है। इसके बाद में एक दो तीन चार, चार चौथे नंबर पे है, यहाँ भी चौथे नंबर पे है, चार देखिए है चौथे नंबर पे, तो चार, बाकी सबका अंक बदल चुका है। तो चार और आठ दो अंक ऐसे हैं जिनका स्थान नहीं बदलता, अपरिवर्तित हो रहता है, परिवर्तित होगा ही नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रवि और किशोर को कक्षा में ऊपर से तेरहवां नंबर है और चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है, यानी रवि और किशोर इनका क्रमशः तेरहवां और चौदहवां नंबर प्राप्त हुआ है। कक्षा में उनतालीस छात्र हों तो नीचे से कौन सा स्थान होगा। देखिए ये पहला बच्चा रहा, ये उनतालीसवां बच्चा रहा, ठीक, और ये रवि तेरहवां स्थान है तो ये यहाँ पर तेरहवां स्थान है, इधर इधर ये बीच में और बच्चे होंगे। अब इधर से तेरहवां स्थान है तो अब इधर कितने बच्चे बचे, उनतालीस में से तेरह घटा दीजिए, उनतालीस में से तेरह घटा दिए, छब्बीस बचे हैं तो छब्बीस बच्चे इधर होंगे तो इनका स्थान सत्ताईसवां हो जाएगा छब्बीस के बाद में तो सत्ताईसवां हो गया। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि उनतालीस में से तेरह घटा दिए, छब्बीस आया प्लस एक कर दीजिए, सत्ताईस हो गया। तो सीधा सीधा निकाल लीजिए फिर ट्रिक से कि उनतालीस माइनस तेरह और इसका हो जाएगा चौदहवें वाले स्थान का उनतालीस माइनस चौदह, इसका हो गया छब्बीस, एक जोड़ के सत्ताईस आंसर हो गया। इसका हो गया पच्चीस, इसमें भी एक जोड़ दीजिए, इसका हो गया छब्बीसवां स्थान, तो एक का सत्ताईसवां स्थान, एक का छब्बीसवां स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस लोगों की एक पंक्ति में विनोद बाएँ से पाँचवें स्थान पर है, दाएँ से किस स्थान पर होगा? एक दो तीन चार, विनोद पाँचवें स्थान पर, फिर छः सात आठ नौ दस। अब गिन लीजिए, इधर से पाँचवां स्थान, इधर से कितना हो गया? एक दो तीन चार पाँच, इधर से छठा स्थान हो गया, ठीक है। भाई हिसाब दस माइनस पाँच बराबर पाँच और प्लस एक जोड़ के छठा स्थान हो गया। नेक्स्ट रक्त संबंध। एक फोटो की ओर संकेत करते हुए विनोद ने कहा, ये विनोद रहा और ये यहाँ पर फोटो है, तस्वीर। इसकी ओर संकेत करते हुए विनोद ने कहा कि यह मेरी पत्नी की, किसकी? विनोद की पत्नी, ये रही, कौन है? पत्नी, मेरी पत्नी की माता, इनकी माता, पत्नी की माता, ठीक है, कि एकमात्र पुत्री। अब माता इनकी पत्नी, पत्नी की माता की अकेली पुत्री, तो यही पत्नी हुई इनकी, और पत्नी की पुत्री है, इसकी ये पुत्री है, तो इनका क्या संबंध है विनोद का? जब विनोद की पत्नी की ये पुत्री है तो विनोद की भी पुत्री हो गई, ठीक है, विनोद इसके पिता हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्तो ने लिंटन से कहा तुम्हारी माँ के पिता, यानी ये हैं लिंटन और इनकी माँ ये रही, और इनकी माँ के पिता ये रहे, इनकी माँ के पिता, तुम्हारी माँ के पिता के इकलौते बेटे, और इनका कोई इकलौता बेटा है इनके पिता का, ये कौन है बेटा? इनके इकलौते बेटे की इकलौती बहन और इस बेटे की इकलौती बहन। जब इसकी माँ और इसका इकलौता बेटा और इसकी इकलौती बहन, तो यही तो हो गई, ठीक है। मेरे पिता की पत्नी है, ये किसके? मिंटन जो हैं, मार्तो जो हैं, इस मार्तन के पिता की ये पत्नी है, ठीक है। तो ये कौन हो गया? माँ तो हो गई। सीधा सीधा आंसर निकल रहा है। फिर दोबारा समझा दिया जाए, बताओ। मार्तो ने लिंटन से कहा कि तुम्हारी माँ यानी लिंटन की माँ के पिता, लिंटन की माँ के जो पिता हैं ये रहे, तो ये लिंटन कौन हो गए? नाना हो गए, ठीक। के इकलौते बेटे, इनका इकलौता बेटा, की इकलौती बहन और इनकी इकलौती बहन, यही तो हो गई, लिंटन की माँ ही तो हो गई, ठीक है। माँ के पिता, पिता के पुत्र, पुत्र की इकलौती बेटी, तो ये माँ हो गए। मेरे पिता की पत्नी है, ठीक है, इसके पिता की पत्नी है ये, जो इसके पिता की ये पत्नी है तो इसकी कौन हो गई? माँ, ठीक है। तो मार्तो और लिंटन में क्या संबंध है? तो मार्तो लिंटन क्या है? इसकी बहन हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर रुख करते हैं। तस्वीर की ओर इशारा करते एक लड़के ने कहा, यह तस्वीर मेरी माँ के इकलौते बेटे, ये लड़का रहा और ये तस्वीर इसकी ओर इसने इशारा किया कि ये तस्वीर किसकी, इसकी माँ लड़के की और इसके इकलौते बेटे यानी ये स्वयं हो गया, के पिता यानी इसके पिता के बेटे की है और इसके पिता के बेटे की है, तो ये इसके क्या संबंध हो गया तस्वीर से, ये इसका भाई हो गया, ठीक है। इकलौते बेटे के पिता के बेटे की है, अच्छा इकलौते बेटे के पिता और उसके बेटे तो स्वयं हो गया, ठीक है, ये खुद हो गया अपने आप में। अगला है, विषम शब्द की पहचान करें। वर्ग, त्रिभुज, चतुर्भुज, गोला, समांतर चतुर्भुज, आयत, वृत्त। तो इसमें ये गोला है, ये विषम शब्द हो जाएगा क्योंकि ये त्रिविमी है। कैसा है? थ्री डी त्रिविमी। बाकी सारे ये जो इतनी आकृतियां हैं ये टू डी होती हैं, द्विविमी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए चार विकल्पों में विषम की पहचान कीजिए। गेंडा, शेर, बाघ, भेड़िया। ये शेर, बाघ, भेड़िया ये मांसाहारी हैं, गेंडा शाकाहारी होता है, ये अलग हो गया। दिए गए रंगों में विषम रंग को पहचानिए। बैगनी, नीला।
वीडियो कट गई भाई, दोबारा शुरू करते हैं। तो ये सात तारीख है, सात तारीख के तीन दिन बाद शुक्रवार है, यानी शुक्रवार को दस तारीख हो गई। अब दस तारीख को कौन सा दिन हो गया? शुक्रवार। दस के बाद सत्रह तारीख को फिर क्या हो जाएगा? फिर शुक्रवार हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सात दिन बाद शुक्रवार फिर आता है। और सत्रह में दो जोड़ दीजिए तो कितने हो गए? उन्नीस। इधर शुक्रवार में प्लस दो कर दीजिए, शनिवार और रविवार, तो क्या आ जाएगा? रविवार। ठीक है, रविवार होगा उन्नीस तारीख को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रैल महीने का पहला दिन बुधवार है, यानी एक अप्रैल को कौन सा दिन है? बुधवार है। इस वर्ष में मई माह की पहली तारीख को क्या होगा? तो अप्रैल तीस दिन का होता है, एक दिन इधर निकल गया, उनतीस रह गए, और सात का भाग देने पर अट्ठाईस हो जाएगा तो एक शेष बचेगा। अप्रैल में कितने दिन बचे हमारे पास? उनतीस दिन बचे। उनतीस को सात से भाग दीजिए, सात चौक अट्ठाईस, एक शेष बचा तो वो एक दिन हम यहाँ लिख लेंगे। और अप्रैल के बाद फिर मई, मई का, मई माह की पहली तारीख, तो ये बुधवार के बाद फिर क्या हो जाएगा? गुरुवार, गुरुवार एक जोड़ देंगे, एक ही वाला गुरुवार बुधवार में जोड़ देंगे तो गुरुवार हो गया। और गुरुवार के बाद फिर शुक्रवार पड़ेगा अगला। या दूसरा तरीका देख लीजिए। दूसरा तरीका है एक अप्रैल से एक मई के बीच में कितने दिन होंगे? एक अप्रैल से एक मई के बीच में तीस दिन होते हैं। कितने दिन होते हैं? तीस दिन, क्योंकि अप्रैल तीस दिन का महीना है। और तीस में सात का भाग दे दीजिए, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस इसमें से घट जाएंगे तो घटाने के बाद शेष क्या बचेगा? दो। जो शेष बचते हैं वो इस बुधवार में जोड़ दिए जाते हैं। तो बुधवार के बाद क्या हो जाएगा? बृहस्पतिवार और शुक्रवार। ये शुक्रवार आ जाएगा हमारा दिन, कौन सा आ जाएगा? शुक्रवार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनिया नौ दिन पहले सिनेमा देखने गई, यदि वह सिनेमा देखने के लिए केवल बृहस्पतिवार को जाती है तो आज कौन सा दिन है? नौ दिन पहले सिनेमा देखने गई और बृहस्पतिवार को गई तो सात दिन के बाद फिर बृहस्पतिवार आ गया। ठीक है, अब दो दिन और बढ़ा दीजिए बृहस्पतिवार, शुक्रवार, और शुक्र के बाद बाद शुक्रवार के बाद में शनिवार। दूसरा तरीका देख लीजिए, नौ दिन पहले गई, नौ दिन पहले बृहस्पतिवार था, सात का भाग दे दीजिए, सात एक सात, दो बचा शेष, बृहस्पतिवार में दो जोड़ दीजिए, शुक्रवार के बाद फिर शनिवार आ रहा, बृहस्पतिवार में दो जोड़ने के बाद।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2011 में 15 अगस्त रविवार को मनाई गई, तो 26 जनवरी कब मनाई गई थी? 15 अगस्त और 26 जनवरी, देखिए जनवरी 26 है और 31 दिन की जनवरी होती है तो पाँच दिन शेष बचे हैं, छब्बीस पाँच इकतीस। और उसके बाद हम फरवरी 28 दिन की जीरो हो गया, मार्च इकतीस दिन की तो सात तीन अट्ठाईस और सात चौक अट्ठाईस, तीन शेष बचे, अट्ठाईस में से इकतीस घटाएंगे। और उसके बाद में फिर ये इकतीस दिन की जनवरी है, इसमें सात का भाग देंगे तो सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस में से इकतीस गया तो तीन ही तो शेष बचेंगे। और इसके बाद में वही सिस्टम होता है इसमें, जनवरी फरवरी मार्च, मार्च में मार्च इकतीस दिन की होती है तो तीन बचे। अप्रैल तीस दिन का होता है तो अट्ठाईस जा कर के सात का भाग दे करके दो शेष बचेंगे। मई में फिर तीन, जून में फिर दो, जुलाई में फिर तीन और अगस्त पंद्रह अगस्त है तो पंद्रह होगा, जोड़ लीजिए इनको, पाँच तीन आठ, आठ दो दस, दस तीन तेरह, तेरह पाँच तेरह दो पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, अठारह और पंद्रह कितने हो गए? तेईस, तेईस दिन हो गए ये। तेईस हम सात भाग दिए, सात तीन इक्कीस, दो दिन शेष बचे हैं, ठीक है, इक्कीस घटा देंगे सात किसमें भाग दे करके। एक मिनट, हमारा योग गलत हो रहा, दोबारा कर रहे हैं। पंद्रह और तीन अठारह, अठारह दो बीस, बीस तीन तेईस, तेईस और दो पच्चीस, पच्चीस और तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस पाँच तैंतीस, तेईस नहीं ये तैंतीस है, ठीक है। तैंतीस में सात के भाग देंगे, सात चौक अट्ठाईस, सात पंद्रह पाँच, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस तैंतीस में से अट्ठाईस घटाएंगे तो पाँच शेष बचेंगे। इन पाँच को रविवार से घटाना है क्योंकि पीछे का दिन पूछ रहा है, ठीक है। रविवार में से पाँच घटाएंगे, शुक्रवार, वो सॉरी रविवार पहले शुक्रवार, वो सॉरी शनिवार, शुक्रवार, बृहस्पतिवार और बुधवार, मंगलवार। तो हमारा दिन कौन सा आ जाएगा? ये मंगलवार आ जाएगा, ठीक है। घटा देंगे, जब भी पीछे के दिन पूछा जाएगा तो घटा देंगे। नेक्स्ट है, एक रेलगाड़ी तीन मिनट विलंब से चल रही है और वह प्रत्येक मिनट तीन सेकंड विलंब हो रही है, बताएं कि रेलगाड़ी कितने मिनट बाद पूरा एक घंटा विलंब हो जाएगी। तो कह रहा है कि रेलगाड़ी तीन मिनट विलंब से चल रही है और विलंब कितना करना है? एक घंटा, यानी तीन मिनट पहले से विलंब है, एक घंटा विलंब करना है तो सत्तावन मिनट विलंब और करना है। तो इसमें हम क्या करते हैं, सत्तावन मिनट विलंब करना है और सत्तावन और समय कितना है? एक घंटा यानी साठ मिनट का, सत्तावन गुणे साठ और तीन सेकंड विलंब होती है बटे तीन कर दीजिए। अब इसको हम काटेंगे, ठीक है, तो काट दीजिए भाई, तो ये हमारा कट जाएगा तीन दूनी छः, बीस हो गया। बीस का सत्तावन में गुणा कर देंगे तो ज़ीरो, दो सत्ते चौदह की चार, हासिल लगा एक, दो पंजे दस अभी ग्यारह। ग्यारह सौ चालीस मिनट लगेंगे इसको एक घंटा विलंब होने में। अगला है चार चालीस पर घड़ी के सुइयों के बीच कोण ज्ञात कीजिए। चार चालीस, ये रही घड़ी, ये बारह, छः, तीन, नौ और ये चार, और चालीस का मतलब आठ, सात, पाँच, एक सुई चार पे, एक सुई आठ पे है। कितने खाने हो गए? एक, दो, तीन, चार। एक खाना तीस मिनट का होता है, हमने घड़ी की वीडियो में आपको बताया है। तो तीस गुणे चार कितना हो गया? एक सौ बीस, ठीक है, एक सौ बीस हो गया। और यहाँ पर क्या है? चालीस मिनट, चार बजकर चालीस मिनट, तो ये चालीस मिनट और है, तो ये माइनस कर देंगे हम चालीस के आधे बीस, तो ये सौ, सौ डिग्री का कोण होगा। दोबारा देख लीजिए तरीका इसका नया। चार चालीस मतलब एक सुई हमारी चार पे होगी, दूसरे कितने पे होगी? आठ पे होगी। आठ और चार में कितने का अंतर है? चार का। इसमें तीन का गुणा कर देंगे तो ये हो गए एक सौ बीस। और इसमें से मिनट का आधा घटा देते हैं जब घंटे की सुई पीछे होती है। चार बज के चालीस मिनट होंगे तो घंटे की सुई होगी पीछे, ठीक है। तो इसमें से बीस मिनट है चालीस, तो बीस घटा देंगे तो हमारा सौ डिग्री का कोण आ रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दिन में एक घड़ी की सुइयां आपस में कितनी बार मिलती हैं? क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। घड़ी की सुइयां हमेशा बारह बटे ग्यारह घंटे में एक बार मिलती हैं, और घंटे कितने होते हैं? चौबीस। घंटे कितने होते हैं? चौबीस। तो इसमें हम क्या करेंगे, चौबीस घंटे में कितनी बार मिलेंगी? ये एक घंटे में मिलती हैं, और ये चौबीस घंटे में कितनी बार मिलेंगी? तो चौबीस घंटे में ग्यारह बटे बारह बार मिलेंगी। बारह दूनी चौबीस और ग्यारह दूनी बाईस, बाईस बार मिलेंगी, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़कर बताएँ कि विकल्प सही अथवा दो सही, एक सही एक दो सही है, दोनों सही या कोई सा नहीं सही है। कथन है विज्ञान अभिशाप भी है और वरदान भी। विज्ञान से बहुत से लाभ है परंतु कोई हानि नहीं है। विज्ञान से लाभ तो हैं परंतु हानियाँ भी हैं। तो यही हमारा कथन सही हो जाएगा, क्योंकि अभिशाप भी है और वरदान भी है, इसका मतलब लाभ भी है और हानियाँ भी हैं। तो आप क्या होगा, अवधारणा या विकल्प दो सही है। ये रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन हमने कराया आपको। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।